हेलो बच्चों, वेलकम बैक। मैं डॉक्टर शैलेश आपका स्वागत करता हूं आपके अपने लाडले प्लेटफॉर्म फिजिक्स वाला पर। बच्चों, लास्ट क्लास में, लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों से बात की थी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस क्या होते हैं और इन क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है। मैंने आपसे ये भी डिस्कस किया था अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस क्या होते हैं और उन क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है। सिंपल ट्रिक्स, हम क्या और किस तरीके से उस क्वेश्चन के करेक्ट आंसर तक पहुंच सकते हैं, इसकी हमने बात की थी। काफी लोगों ने उस वीडियो को देखा है, काफी लोगों ने लाइक भी किया है। अगर आपने भी उस वीडियो को देखा है, आपको समझ आया है, तो उस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और आपके वैल्यूएबल कमेंट्स मुझ तक जरूर पहुंचाइएगा। बच्चों, कमेंट्स हम रीड करते हैं और कमेंट्स से ही हमें और भी वो मोटिवेशन मिलता है जिससे हम और भी अच्छे-अच्छे वीडियोस आपके लिए लेके आते हैं। सो, मैं फिर से एक बार सबको रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, जब आप वीडियो देखते हो, आपको वीडियो पसंद आता है तो उस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट भी जरूर कीजिएगा। बच्चों, आज मैं आपके लिए कुछ नया और कुछ अलग वीडियो लेके आया हूं जिसका बेस बिल्कुल बेसिक साइंस की करियर से रिलेटेड है। बच्चों, स्कूल में जब हम पढ़ते हैं तो बहुत सिंपल होता है, एक स्टैंडर्ड के बाद दूसरे स्टैंडर्ड में जाना होता है, हमें पता होता है इसके बाद आगे क्या होने वाला है। एट के बाद नाइन, नाइन के बाद टेंथ, टेंथ के बाद से अलग-अलग रास्ते हो जाते हैं, आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस, जिसमें से आप एक रास्ता चुन चुके हो साइंस। मगर दो साल साइंस पढ़ने के बाद फिर से रास्ते अलग-अलग दिशा की ओर जाने लग जाएंगे, मुड़ने लग जाएंगे और फिर हम सोचने लग जाएंगे कि हमें करना क्या है। करना क्या है वो तो सोचने के लिए अभी भी आपके पास बहुत समय है, लेकिन वो सारे रास्ते आपको पता होने चाहिए कि कौन सा रास्ता किस ओर जा रहा है। बच्चों, मेडिकल साइंस, नीट एग्जाम देना है, हम जानते हैं। आईआईटी के लिए जेईई देना है, ये हम जानते हैं। एनआईटी के लिए और भी अच्छे-अच्छे इंस्टीट्यूट्स के लिए एग्जाम्स देने हैं, ये हमें पता है। और कॉलेज लेवल में जाके भी बच्चे पढ़ाई कर ही लेते हैं, जैसे बीएससी, एमएससी हो गया। मगर उस ग्रेजुएशन, प्योर साइंस की ग्रेजुएशन से थोड़ा सा ऊपर उठ के आपको एक और बहुत बढ़िया कोर्स आप कर सकते हो और एक अच्छे रेप्यूटेड नेशनल लेवल इंस्टीट्यूट से किया जा सकता है, उस कोर्स की आज मैं बात करने वाला हूं। सो, यहां आप देखकर समझ गए होंगे, today I am going to talk about admission process at IISER. बच्चों, IISER क्या है? IISER है Indian Institute of Science Education and Research.
इंडिया में बेसिक साइंस के रिसर्च को प्रमोट करने के लिए IISER को बनाया गया। और ऐसे सेवन IISER के जो इंस्टीट्यूट्स है, सेवन इंस्टीट्यूट्स, ये इंस्टीट्यूट्स एक बहुत ही वेल डेवलप्ड, अच्छा और बेसिक साइंस में अगर मैं बात करूँ तो वहाँ पर आपको रिसर्च करने के लिए प्रमोट करने वाला ये इंस्टीट्यूट इंडिया में बनाया गया है। सो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो IISER के कैंपस बनाए हैं, यहाँ पे लोगों से मैं आपको पहले समझा देता हूँ। There are seven campus. जैसे एक जो पहला कैंपस है वो है IISER बहरामपुर, then IISER Bhopal है हमारे साथ यहाँ पर बहरामपुर, IISER भोपाल, IISER कोलकाता है, IISER मोहाली है, मोहाली जो कि पंजाब में है, iiser pune Maharashtra में, पुणे में भी IISER का एक बहुत बड़ा कैंपस यहाँ पर प्रेजेंट है, iiser pune, पाषाण में ये कैंपस स्थित है। IISER तिरुवनंतपुरम जो कि केरला में है और IISER तिरुपति जो कि आंध्र प्रदेश में है। सो ये सारे अलग-अलग कैंपस हमारे पास है। बहरमपुर ओडिशा में है, भोपाल मध्य प्रदेश में है, कोलकाता है और मोहाली जो है वो पंजाब में है। सो इन अलग-अलग कैंपस से आप एक बहुत ही अच्छी फॉरेन यूनिवर्सिटी में दी जाने वाली डिग्री हासिल कर सकते हो, गेन कर सकते हो आफ्टर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड। और इसी की बात मैं आज करने वाला हूं और इस डिग्री का नाम है B S M S integrated programme. ये प्रोग्राम क्या है, किस तरीके से आप यहाँ पे एडमिशन ले सकते हो, इसके बारे में डिटेल में आज हम डिस्कस करेंगे। बच्चों, ये बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन हो सकता है जिन लोगों को बेसिक साइंस में करियर करना है। सो, जल्दी से आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले एडमिशन प्रोसेस एट IISER में मैं आपको बता दूँ, this is a Indian Institutes of Science Education and Research. IISER ये रिसर्च, इस, इसमें देखो आप लास्ट वर्ड देख रहे हो, रिसर्च है, एजुकेशन एंड रिसर्च। सो यहाँ पर सिर्फ पढ़ाया नहीं जाता है, रिसर्च बेस्ड यहाँ पर एक्सपेरिमेंटेशंस होते हैं। बच्चों में रिसर्च का जितना ज्यादा लगाव उत्पन्न किया जा सकता है, जितना ज्यादा उन्हें रिसर्च के बारे में समझाया जा सकता है, वो यहाँ पे किया जाता है।
एक्सपेरिमेंट बेस्ड लर्निंग यहाँ पे होती है। तो ये बहुत ही एक अच्छा इंस्टीट्यूट है and these are prestigious centrally funded technical institutes in India. मैंने आपको बताया था there are seven IISER campuses और इन कैंपसेस को एस्टैब्लिश किया गया था इसी बेसिक रीजन से इन्हें एस्टैब्लिश किया गया था कि इंडिया में बेसिक साइंस का रिसर्च और ज्यादा प्रमोट किया जाए। So these research institutes have been established across country और इन इन IISER campus के ये सारे इंस्टीट्यूट्स है, जैसे कि मैंने बताया था IISER कोलकाता है, then ये वेस्ट बंगाल में है, iiser pune Maharashtra में है, IISER मोहाली जो है ये पंजाब में है, then IISER Bhopal है मध्य प्रदेश में, IISER तिरुवनंतपुरम है जो कि केरला में है, एंड IISER तिरुपति है जो आंध्र प्रदेश में है, और IISER बहरमपुर ये ओडिशा में है। सो ये अलग-अलग जगह पर इंडिया में अभी सेवन कैंपस IISER के हैं। IISER नागालैंड काफी टाइम पहले प्रपोज था, मगर वहां की गवर्नमेंट ने कुछ और दूसरा institute instead of IISER demand करा एंड IISER नागालैंड का कैंपस अभी तक तो नहीं बन पाया। सो, यहां तक हमने देख लिया। Next is all IISERs were declared as institute of national importance. National institute है, नेशनल इंस्टीट्यूट में पढ़ना, वहां से रिसर्च करना, इसका एक अलग ही लेवल होता है, एक अलग ही स्टेटस होता है। So institute of national importance इसे हम कहेंगे। एंड इसे ये दर्जा किसने दिया है? Parliament of India in 2012 to promote them as leading institutions in the country in the field of basic sciences. बच्चों यहां पर बेसिक साइंसेस को प्रमोट किया जा रहा है। तो बेसिक साइंस यानी क्या? आप जो अभी पढ़ रहे हो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, बायोलॉजी, ये बेसिक साइंस है। इन्हीं बेसिक साइंसेस को यहां पर प्रमोट किया जाता है along with the sister institutes like Indian Institute of Science Bangalore. सबसे best institute Indian Institute of Science Bangalore, बहुत पुराना और बहुत ही बढ़िया institute IISc Bangalore. So key features क्या है IISER में? आप जाइए, वहां के कोर्स देखिए, वहां पर पढ़िए। ये मैं आपको आज जो सजेस्ट कर रहा हूं इसके पीछे रीजन क्या है।
सो, बच्चों रीजन ये है, यहाँ पर highly competent and motivated faculty आपको मिलेगी, जो अलग-अलग फॉरेन यूनिवर्सिटीज से या फिर इंडियन इंस्टीट्यूट्स जो कि एक अच्छा रिसर्च जहाँ पर होता है, जैसे आई आई टीज है या आई I S C है, ऐसी जगह से रिसर्च कंप्लीट करने के बाद फैकल्टीज जो है वो IISER में आती है। तो ये हाईली कॉम्पिटेंट फैकल्टीज होती है और ये मोटिवेटेड फैकल्टी होती है। अगर आपका गाइड अच्छा है, अगर आपका टीचर अच्छा है, तो आप उतना ही अच्छा पढ़ पाते हैं, परफॉर्म कर पाते हैं। ये तो सिंपल सी बात है। Next is integrated under graduate teaching and research. यहाँ पे आपको पढ़ाया जाता है, टीचिंग की जाती है, रिसर्च के बारे में बताया जाता है और ये अप्रोच इंटीग्रेटेड होता है। Third important thing is exposure and access to world class research facilities. World class research facilities. इसका मैं आपको एक एग्जांपल भी दे देता हूँ। आपने स्कूल में या फिर कॉलेज में माइक्रोस्कोप तो हैंडल किया ही होगा। कौन सा माइक्रोस्कोप देखा आपने? सिंपल लाइट माइक्रोस्कोप देखा होगा, कंपाउंड माइक्रोस्कोप देखा होगा। आपने इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप देखा है? नहीं देखा। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में आप किसी सेल के अंदर भी झाँक सकते हो, उसके ऑर्गेनेल्स को देख सकते हो, और ये पॉसिबल होता है बाय यूजिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, जिसका magnification power lakhs of fold में होता है। सो, ऐसे माइक्रोस्कोप को यूज करने के लिए उतना हाई एंडिंग माइक्रोस्कोप पहले अवेलेबल होना चाहिए जो कि एक नेशनल लेवल के रिसर्च इंस्टीट्यूट में पॉसिबल है। सो, इसीलिए कहा गया world class research facilities right from the start of the program. And the fourth thing is research internship and year long research projects which are leading to MS thesis. बच्चों एमएससी नहीं लिखा, एमएस लिखा। आगे मैं आपको प्रोग्राम दिखाऊँगा। बीएससी नहीं लिखा, बीएस लिखा। बीएस एमएस क्यों लिखा? बैचलर ऑफ साइंस है, मास्टर ऑफ साइंस है। इंटीग्रेटेड प्रोग्राम होता है पाँच साल का, और फॉरेन यूनिवर्सिटीज में जैसी डिग्रीज मिलती है वैसी ही डिग्री, उसी लेवल की ये डिग्री होने के कारण इसे ऐसा नाम रखा गया है। BS bachelor of science, MS master of science. So MS का जो थेसिस होता है, रिसर्च वर्क वहाँ पे करना पड़ता है, वो research work year long research project से निकल के आता है।
With opportunities for interdisciplinary research. Interdisciplinary research, excuse me, interdisciplinary research क्या होता है? बायोलॉजी में रिसर्च कर रहे हैं, उसी में थोड़ा सा कुछ फिजिक्स का पार्ट आ गया, बायोफिजिक्स, या फिर कुछ केमिस्ट्री का पार्ट आ गया। इस तरीके से जब रिसर्च किया जाता है उसे इंटरडिसिप्लिनरी रिसर्च कहा जाता है। सो, यहां पर इंटरडिसिप्लिनरी रिसर्च भी चलती है। यहां तक क्लियर हो गया। नेक्स्ट है the BS and BSMS dual degree program offered by IISER. So अभी मैंने बता दिया आपको बीएस का मतलब है बैचलर ऑफ साइंस, बीएसएमएस का मतलब है bachelor of science and master of science. तो डुअल डिग्री प्रोग्राम भी IISER रन करता है, या फिर सिर्फ बीएस भी किया जा सकता है, या फिर बीएस प्लस एमएस किया जा सकता है। यहां पर एडमिशन लेने के लिए जाहिर सी बात है एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा। So admission channels, there are three channels for admission. तीन तरीके होते हैं IISER तक पहुंचने के। पहला तरीका क्या है? पहला तरीका है केवीपीवाई एग्जाम जो होती है, केवीपीवाई चैनल जो होता है, उसके थ्रू आप एंटर हो सकते हैं। केवीपीवाई स्टैंड्स फॉर किशोर वैज्ञानिक प्रोत्साहन योजना। केवीपीवाई एग्जाम के तहत अलग-अलग तीन कैटेगरीज में आप फॉर्म भर सकते हैं। जब आप 11th standard में हैं तो कैटेगरी एसए आपके लिए होता है, इससे आप फॉर्म भर सकते हैं। यहां पर कॉम्पिटिटिव एग्जाम होगा 100 मार्क्स का, और उसके क्वालिफिकेशन के बाद, उसे क्वालिफाई करने के बाद आपको केवीपीवाई की फेलोशिप दी जाती है, जिसे आप ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बाद से यूज कर सकते हो। यहां पर फेलोशिप का मतलब है आपको पैसा दिया जाएगा, अराउंड 5000 टू 8000 पर मंथ पे किया जाता है, और उसी के साथ साथ आपको एक कॉन्टिजेंसी ग्रांट भी दिया जाता है जिसका अमाउंट अराउंड 20,000 रुपीज है। तो ये हो गया फर्स्ट चैनल। तो सेकेंड चैनल में जॉइंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन, यानी ये एडवांस एग्जाम जो होता है, जेईई का एडवांस एग्जाम, इस एग्जाम में अगर आपने एक अच्छा खासा रैंक लाया है, 15,000 से कम अगर आपका रैंक है, तो वहां पर आपको इस इंस्टीट्यूट में एडमिशन मिल सकता है। एंड जो थर्ड चैनल है वो है IISER का अपना एप्टीट्यूड टेस्ट।
जिसे आईएटी कहा जाता है। सो, IISER अपना खुद का एक एप्टीट्यूड टेस्ट कंडक्ट करता है। ये टेस्ट कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है और इसमें आपने अगर अच्छे नंबर्स ला लिए तो इस एग्जाम के थ्रू भी एडमिशन मिल जाती है। Candidates must apply through the online application portal. यहां पर ये वेबसाइट दी जा रही है आपको, इस वेबसाइट पर आप फॉर्म फिल कर सकते हो। ऑनलाइन एप्लीकेशंस जो होते हैं वो सेकेंड वीक ऑफ अप्रैल में स्टार्ट होते हैं और क्लोज हो जाते हैं around last week of May में ये एप्लीकेशंस क्लोज हो जाते हैं। तो सेकेंड वीक ऑफ अप्रैल में स्टार्ट होते हैं, लास्ट वीक ऑफ मे में एप्लीकेशंस क्लोज हो जाते हैं। The exam is in June and the result will be declared after 15 days. 15 दिन के बाद, लगभग 15 दिन के बाद इसका रिजल्ट आ जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टाइम टेबल के बारे में भी मैंने आपको बता दिया कि फॉर्म कब आता है और आपको अप्लाई कैसे करना है। Next is number of seats, exam fees and exam centre के बारे में देख लेते हैं। तो बेटा यहां पर प्रेफरेंस लिस्ट आपको देना पड़ता है for the available 9 programs across 7 IISERs. 7 IISER के कैंपस है, यहां पर 9 अलग-अलग टाइप का प्रोग्राम ऑफर किया जा रहा है। उसमें से आपको कौन सा कोर्स ऑप्ट करना है इसके लिए आपको प्रेफरेंस लिस्ट भरना पड़ता है। टोटल नंबर ऑफ सीट्स यहां पर कितने हैं? सो 1718, 1718 इतने सीट्स बीएसएमएस प्रोग्राम के हैं। एक्सक्यूज मी, बीएसएमएस प्रोग्राम के हैं। एडिशनली बीएस इंजीनियरिंग के लिए यहां पर 60 सीट्स अवेलेबल है and these 60 seats are BS economic sciences के लिए अगर आप देखोगे तो 30 सीट्स है और बीएस इंजीनियरिंग साइंसेस के लिए 60 सीट्स अवेलेबल है। तो ये टोटल सीट्स हो गए 90 सीट्स। अगर इन्हें मैं यहां पे जोड़ दूं तो टोटल सीट्स का नंबर आ जाता है 1808। इतने सीट्स IISER में होते हैं। मगर यहां पे एक बात याद रखनी है कि ये सिर्फ बीएस इंजीनियरिंग साइंस का प्रोग्राम है, इसमें एमएस नहीं होता है।
आगे एग्जाम की अगर मैं फीस की बात करूं तो जनरल कैटेगरी के बच्चों के लिए यहाँ पर टू थाउजेंड रुपीज इतना एग्जाम का फीस होता है। जो कैंडिडेट जनरल ईडब्ल्यूएस या फिर ओबीसी कैटेगरी से अप्लाई कर रहे हैं। And there is a thousand rupees exam fees for candidates applying under person with disabilities या फिर person registered as Kashmiri migrant या फिर एस सी कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए थाउजेंड रुपीज का फीस रहेगा। फॉरेन नेशनल्स भी इस एग्जाम को अपीयर होते हैं, इसीलिए यहाँ लिखा गया है 8500 ये फॉरेन नेशनल्स के लिए फीस होता है। सो एग्जाम सेंटर्स महाराष्ट्र में कहाँ कहाँ पर है ये मैंने खास तौर पे हाईलाइट किया है। वैसे तो नेशनल लेवल का एग्जाम है, ऑल ओवर इंडिया जो अच्छे बड़े सिटीज है वहां पर इसका एग्जाम सेंटर होता ही है, मगर महाराष्ट्र में भी एग्जाम सेंटर पुणे में है, नवी मुंबई, नासिक, नागपुर, मुंबई, इसके अलावा कोल्हापुर में और छत्रपति संभाजी नगर में यानी औरंगाबाद और अमरावती, इन जगह पर एग्जाम का सेंटर अवेलेबल होता है। सो नेक्स्ट बात कर लेते हैं एग्जामिनेशन पैटर्न की। IISER का जो एप्टीट्यूड टेस्ट होता है आईएटी, इसे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट कहा जाएगा। सीबीटी मोड से ये टेस्ट कंडक्ट किया जाता है। सो, इसका जो क्वेश्चन पेपर होगा that will be in English language and in Hindi language. So bilingual paper होता है, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में पेपर अवेलेबल होता है। और IAT will consist of 60 questions, जिसमें अराउंड 15 क्वेश्चंस जो होते हैं वो हर एक सब्जेक्ट से होते हैं, जैसे बायोलॉजी, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स और फिजिक्स। ऐसे हर एक सब्जेक्ट में से, इन चारों सब्जेक्ट में से 15 15 क्वेश्चंस की तरह आपको टोटल क्वेश्चंस कितने रहेंगे, 60 क्वेश्चंस इस एग्जाम में रहेंगे। और आपको टाइम दिया जाएगा 180 minutes to solve these 60 questions. Questions ये एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस हैं, आपको यहाँ पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस दिए जाएंगे, ऑप्शंस वहीं पे होंगे, just you have to pick up the correct answer. जो आपको करेक्ट लगे वो ऑप्शन आपको पिक करना होगा। आपका आंसर सही आने पर आपको चार मार्क्स दिए जाएंगे और अगर आपका आंसर गलत हो जाता है तो एक मार्क वहां पर डिडक्ट किया जाएगा, यानी कि ये निगेटिव मार्किंग सिस्टम वाला एग्जाम होता है।
अगर आप कोई क्वेश्चन आंसर नहीं करते हैं, unanswered questions will be awarded 0 mark, तो आपका वहाँ पे कोई लॉस नहीं है, 0 मार्क आपको मिलेंगे। Therefore maximum marks in IAT will be 240 and the total marks obtained by a candidate out of 240 will be considered for preparing the rank list. तो 240 में से आपको कितने मार्क्स मिलेंगे, अकॉर्डिंगली आपका रैंक लिस्ट वहाँ पर बनेगा। So where else you can apply other than IISER with this IAT score? IAT आपने एग्जाम दे दिया, IAT का स्कोर मिल गया, IISER में तो आप अप्लाई कर ही सकते हो। IISER के अलावा आप और कहाँ पर अप्लाई कर सकते हो? सो IISER के अलावा IAT का जो स्कोर होता है वो और दो इंस्टीट्यूट्स में वैलिड है। ये इंस्टीट्यूट्स कौन से हैं? सो बैचलर ऑफ साइंस इस कोर्स के लिए इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस यानी IISc Bangalore, यहाँ पर IAT का स्कोर वैलिड है। मगर आपको क्या करना होगा, IAT का एग्जाम देना होगा और IISc Bangalore में BS research के लिए फॉर्म फिल करना होगा। And BS medical science and engineering programme of Indian Institute of Technology IIT Madras. तो IIT Madras में BS medical sciences and engineering के प्रोग्राम के लिए भी IAT का स्कोर वैलिड है। तो ये दो ऐसे इंस्टीट्यूट्स हैं जहाँ पर आप IAT के स्कोर के साथ एडमिशन ले सकते हो। सो, आज हमने जो डिस्कस किया इस इंफॉर्मेशन के बारे में आपको कैसा लगा वो आप कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए कमेंट सेक्शन में ज़रूर अपना वैल्यूएबल कमेंट रिकॉर्ड करवा दीजिएगा। Thank you so much students, thank you.